हिंदी साहित्य की कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए हिंदी लेखिका डॉक्टर दीपिका सिंह की कहानी चिड़िया उड़। तो शुरू करें कहानी चिड़िया उड़। बाहर बरामदे में बैठे बाबा सिर ऊपर उठाए कुछ देख रहे थे। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था मानो वो हवा में आकृति बनाने की असफल चेष्टा कर रहे हों। हर बार की असफलता के बाद थक कर वो इधर उधर नज़र जरा सी घुमा लेते और फिर से वापस हवा में आकृति बनाने की कोशिश करते। जब उनकी आंखें एकदम थक जाती तब वो चौकी से उठकर दो चार कदम चलने लगते। उस समय उनकी कांपती हुई सी आकृति देखकर मीनू और गुड्डू हंसने लगे। गुड्डू मीनू से बाबा की तरफ उंगलियों से इशारा करते हुए कहता है, वो देखो बाबा कैसे कांप रहे हैं, जैसे हम लोगों के रूम में रखे हुए मिट्टी के बुढ़े बुढ़िया अपनी गर्दन स्प्रिंग पर हिलाया करते हैं। मीनू गुड्डू की बात सुनकर अपनी हथेली से मुंह को दबाए खीखी करके हंसने लगी। दोनों पर्दे के पीछे छुप के रोज़ बाबा को ऐसे ही देखा करते हैं। बाबा कभी चौकी को हिला हिलाकर उसे अपने हिसाब से सीधा करने की कोशिश करते, हालांकि वो पहले से ही सीधी रखी है, तो कभी तकिए को टेढ़ा मेढ़ा करके ध्यान से देखते और फिर उसी स्थान पर दोबारा रख देते। थक हार कर चौकी पर बैठ जाते और हवा में आकृति बनाना शुरू कर देते। एकदम से अचानक उठ खड़े होते हैं जैसे उन्हें किसी कीड़े ने काट लिया हो। झुकते हैं और चौकी पर पड़े चादर को हाथ की उंगलियों को चौड़ा कर नापना शुरू कर देते हैं। एक बित्ता, दो बित्ता। बाबा की हरकतों को देखकर मीनू और गुड्डू फिर से हंसना शुरू कर देते हैं। तभी उनकी मम्मी की आवाज़ अंदर से आती हुई जान पड़ती है, क्या हो रहा है ये सब? क्या तुम लोगों को सोना नहीं है? यहाँ पर खड़े होकर टकटकी लगाए क्या देखते रहते हो? उन्होंने प्यार से मीनू के गाल पर एक चपत लगा दी। मीनू अपनी मम्मी का हाथ पकड़ते हुए बोली, मम्मी बाबा ना पहले की तरह ही हथेली से मुंह ढककर हंसने लगती है। बाबा ना पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं। कभी उठकर अलमारी पर रखे स्प्रिंग वाले बुढ़े बुढ़िया की तरह कांपते हुए चलने लगते हैं, तो कभी चौकी, तो कभी तकिया, तो कभी उधर उंगली से संकेत करते हुए हवा में देखते रहते हैं। चुप, दोनों लोग खा पी कर बिस्तर पर चलो एकदम तुरंत। मीनू और गुड्डू अंदर भाग जाते हैं। बाबूजी आपका खाना ला दूं? ऐ क्या? अचानक रेशमा के बोलने से जैसे वो वापस इस दुनिया में लौट आए हों। हाँ हाँ ला दो। रेशमा खाना लाकर देती है तो बाबा गायब। वो बरामदे के सामने रखे हुए गमलों की मिट्टी में कुछ ढूंढ रहे हैं। रेशमा चौंक जाती है। इस बार उसे बाबा की हरकतें कुछ अजीब लगीं। बाबूजी मिट्टी में खोई हुई चीज़ मिल गई हो तो आइए खाना खा लीजिए, खाना ठंडा हो रहा है। ऐं खाना? हाँ रखो रखो।
अपने पकड़े जाने का एहसास होने पर बाबा कांपते हुए कदमों से जल्दी पहुंच आने की व्यर्थ कोशिश करते हैं। बड़ी मुश्किल से अपने देह संभालते बाबा हाँफते हुए रेशमा से कहते हैं, वो मैं। रेशमा को देखते उनकी बाकी बातें जैसे उनके अंदर ही रह जाती हैं। अरे मैं समझ गई, बाबूजी आप खाना खाइए। खाना देखकर बाबा कुछ सोच में पड़ गए और बड़बड़ाने लगे, केवल सब्जी रोटी, न अचार न चटनी, कुछ भी तो नहीं है, ऐसे कैसे घोटाएगा खाना। पार्वती रहती तो सहसा रुकते हुए, मुझसे कम उम्र की थी, चली गई। कोई बात नहीं, होई है सोई जो राम रचि राखा, बोल कर जैसे खुद को ही ढांढस बंधाने की कोशिश कर रहे थे। रेशमा कमरे में आकर शिशिर से बोली, मुझे तो लगता है बाबूजी के दिमाग पर असर हो गया है। अभी तो ठीक है, अगर कहीं ज़्यादा असर हो गया तो बड़ी परेशानी होगी। उन्हें खुद तो दिक्कत होगी ही, हम लोगों को भी उनको संभालना मुश्किल हो जाएगा। क्या ऐसा है? तब तो बड़ी दिक्कत होगी। शिशिर अपने लैपटॉप पर नज़रें गड़ाए हुए ही धीमे से बोला, हाँ, बूढ़े लोगों की भी बच्चों की तरह देखभाल करनी पड़ती है। माँ के जाने के बाद बाबा एकदम अकेले हो गए हैं। पता नहीं क्या हवा में इधर उधर देखते रहते हैं, एकदम बेचैन से रहते हैं। ठीक कहती हो, पर इसका कुछ उपाय भी तो नहीं है। हम सब उनसे बात तो करते ही रहते हैं। भैया भाभी दूर रहते हैं, वो हर समय आ नहीं सकते, वो भी फ़ोन पर तो बात कर ही लेते हैं। मैं भी दिन भर बाहर ही रहता हूँ, क्या किया जाए, ये बुढ़ापा ही है ही ऐसी चीज़। वो माँ से अपने मन की बातें कर लिया करते थे, अब कोई है नहीं। ये दोनों छुटकू तो बैठते ही हैं ना उनके पास। अब दिन भर तो कोई उन्हें समय नहीं दे सकता माँ की तरह। वो तो है, लेकिन मैं ये कह रही थी, पर छोड़ो, कुछ सोच कर रेशमा रुक गई। तुम अभी काम करोगे ना? मैं सोने जा रही हूँ। मीनू और गुड्डू भी सो गए हैं। Good night. Good night. सुबह दूध पीने के बाद मीनू और गुड्डू फिर से रोज की तरह पर्दे की ओट से बाबा को देखने पहुंच गए थे। मीनू गुड्डू को ये आश्चर्य होता था कि पापा मम्मी तो देर तक सोते रहते हैं, लेकिन बाबा इतने बूढ़े होकर भी उन्हीं लोगों की तरह सुबह जल्दी उठ जाते हैं। क्या वे भी पर्दे के पीछे से छुपकर अपने बाबा को देखना चाहते हैं? उनके बाबा कौन हैं? उनके मम्मी पापा कौन हैं? क्या उन्हें भी हम लोगों की तरह सुबह सुबह मम्मी पापा से बचकर छुपम छुपाई या पकड़ा पकड़ी खेलने का मन करता है? अगर करता है तो किसके साथ? हमारे साथ तो बाबा कभी नहीं खेलते। वे अब भी बाबा को पर्दे के पीछे से देखे जा रहे थे। बाबा कभी अपनी धोती ठीक करते तो कभी कुर्ता, कभी उठकर चौकी ठीक करते तो कभी पास ही सिरहाने रखे लोटे को देख लेते। थोड़ी देर इधर उधर करने के बाद शांत हो जाते और फिर से हवा में आकृति बनाने लगते। आकृति बनाते समय कभी कभी वे उंगलियों से इशारे भी करने लगते, कभी मुंह से बड़बड़ाने भी लगते। नहीं नहीं, ऐसे नहीं होगा, पंखी उड़ानी गगन को।
मीनू और गुड्डू को लगा कि बाबा आज कुछ उदास हैं। आज उन्होंने आपस में तय किया कि वे बाबा के साथ खेलेंगे। दौड़ते हुए दोनों बाबा के पास पहुंचकर धम्म से चौकी पर बैठ गए। मीनू बोली, बाबा बाबा हमारे साथ खेलिए ना, हमारे साथ कोई खेलता ही नहीं। पापा तो सोए ही रहते हैं, मम्मी भी हमें दूध पिलाने के लिए उठाती हैं और दूध का गिलास हमें थमा कर वापस से सो जाती हैं। हम बोर हो गए हैं, कम से कम आप तो हमारे साथ खेलिए। बच्चों की आंखों की चमक देखकर बाबा की आंखों में भी चमक आ गई। उन्होंने मीनू और गुड्डू के साथ खेलने के लिए तो कहा, पर एक शर्त भी रख दी, खेलने के बाद उन दोनों को उनका पैर दबाना होगा। दोनों खेलने के नाम से ही इतने खुश हुए कि पैर दबाने के लिए झटपट राजी हो गए। बाबा ने अपनी हथेली आगे करते हुए कहा, इस पर अपनी अपनी उंगली रखो। जब दोनों ने उंगली रख दी तो बाबा ने कहना शुरू किया, चिड़िया उड़। पीछे से मीनू और गुड्डू ने भी अपनी उंगली हटाते हुए कहा, चिड़िया उड़। बाबा ने दोबारा अपनी उंगली उठाते हुए कहा, कौआ उड़। उन दोनों ने फिर से उंगली उठाते हुए कहा, कौआ उड़। अब की बाबा उदास मन से भुनभुनाए, सब तो उड़ ही गए, हथेली से भी और बगीचे से भी। अब सब कुछ सूख चुका है, हरियाली ही नहीं बची, ना बाहर ना मन में। बाबा को उदास देखकर मीनू से रहा नहीं गया। वो बोली, बाबा जल्दी उठिए, उठिए जल्दी जल्दी। उसने अपने दोनों हाथों से बाबा का दोनों हाथ पकड़कर उन्हें ज़बरदस्ती चौकी से उठा दिया। गुड्डू को बीच में बैठाकर बाबा का हाथ पकड़े वो गोल गोल घुमाकर गाने लगी। एक सहेली बाग में बैठी बैठी रो रही थी, उसका साथी कोई नहीं था। और मीनू से हाथ छुड़ाकर चौकी पर आकर बैठ गए। इस बार उनकी आंखें आंसुओं से गीली थीं। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो कुछ बोलना चाह रहे हैं, लेकिन उम्र ने उनकी आवाज़ को थाम लिया है। वे कुछ दिखाना चाह रहे हैं, लेकिन आंखों में आंसू आ जाने से वो चीज़ खुद भी उन्हें नहीं दिख रही। मीनू फिर से पैर पटक पटक कर जिद करने लगी, बाबा खेलिए ना, प्लीज़ बाबा प्लीज़। पर इस बार बाबा जरा भी नहीं हिले। उन्होंने कुछ कठोर होते हुए मीनू और गुड्डू से कहा, तुम दोनों जाओ यहाँ से, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। दोनों मायूस होकर एक दूसरे का हाथ पकड़े अंदर जाने लगे। मीनू को पता नहीं क्या सूझा, वो पर्दे के पीछे से वापस आई और एक हाथ कमर पर एक हाथ सिर पर रखकर बाबा को चिढ़ाने लगी। झूठ बोलना पाप है, नदी किनारे सांप है, वही तुम्हारा बाप है। और भाग गई। बाबा हल्के से मुस्कुराए। सब झूठ ही तो बोलते हैं, अब किसी को पाप नहीं लगता, अब तो बेटे ही बाप बन बैठे हैं। जैसे जैसे चारपाई आउटडेटेड होती गई वैसे ही बुजुर्ग भी। उन्होंने कई दिनों बाद गौर से अपने हाथ पैर को देखा। उन पर झुर्रियों की संख्या बढ़ गई थी। उनके हाथ पैर के नाखून सख्त और बेतरतीब से बढ़ाए थे। कोहनी में तेल न लगने के कारण सफ़ेद चकत्ते से बन गए थे। वे अब कुछ और बूढ़े हो गए थे। इस छोटी सी चार दीवारी में वे बंद होकर रह गए थे। ना तो बाहर निकलने की आज़ादी थी, ना ही अंदर बात करने के लिए लोग। उनका दम घुट रहा था। बाहर निकलते भी तो करते क्या? दौड़ते भागते लोगों का मुकाबला भला उनका कांपता शरीर कहाँ तक कर पाता।
घर में लोगों से ज़्यादा रंग बिरंगे पर्दे थे, लोगों की आवाज़ों से ज़्यादा मशीनों की आवाज़ें आती थीं। ये तो बच्चे ही हैं जो कभी कभी कौतूहलवश उनको चिड़ियाघर का जानवर समझकर देखने चले आते हैं। वे मदारी के बंदर की तरह थोड़ी देर उनका मनोरंजन कर देते, नहीं तो बच्चे भी टीवी और मोबाइल पर दिन भर खोए रहते हैं। पार्वती को इतना जल्दी नहीं जाना था। उम्र में मुझसे काफ़ी छोटी थी, लेकिन चली गई। पंखी उड़ानी गगन को पिंड रहा परदेस। बाबा को न जाने क्या हुआ, वे लड़खड़ाते कदमों से लगभग दौड़ते हुए बाहर निकल गए। उनकी साँसें फूल रही थीं, पर उनको इस समय उसकी जरा भी चिंता नहीं थी। वे फ्लैट के बाहर कुछ ही दूर पर नाई की दुकान में आँखें मूंद कर बैठ गए। नाई को उन्होंने अपनी दाढ़ी मूँछ छीलने का इशारा कर दिया। दाढ़ी मूँछ छिलने के बाद उन्हें अजीब सी तृप्ति मिली। वे घर वापस आ गए। मीनू, गुड्डू और रेशमा तो बाबा के इस रूप को दिन में देख ही चुके थे। शिशिर रात में आने के बाद ही देख पाया। बाबा को देखने के बाद उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उसने चिल्लाते हुए पूछा, बाबूजी ये सब क्या है? आपका दिमाग तो ठीक है ना? बाबा सहमे स्वर में बोले, बेटा मैंने नाई से दाढ़ी मूछें छीलने के लिए कहा था, उसने मेरे सिर के बाल भी छील दिए। ये क्या बकवास है? शिशिर तमतमाया। रेशमा ने शिशिर के कान में धीरे से कहा, लगता है बाबूजी पागल हो गए हैं। शिशिर भी आंखें फाड़े बाबूजी को देखता हुआ जैसे यही सुनने की प्रतीक्षा में था। रेशमा ने शिशिर के विश्वास पर अपनी प्रामाणिकता की मोहर लगा दी। बाबा इन सब की बातें आंखें बंद किए सुन रहे थे, लेकिन आज वो बहुत खुश थे। अपने बाएं पैर के घुटने पर अपना दायां पैर चढ़ाए, अपने दोनों हाथों को सिर के पीछे मोड़े बाबा आज अंदर से संतुष्ट थे, जैसे उन्होंने पार्वती के असमय चले जाने का कुछ तो बोझ कम किया हो। अगर स्त्रियां विधवा होने पर सिर मुड़वा लेती हैं तो मैं क्यों नहीं। इस तरह एक दिन तक बाबा एकदम शांत रहे। मीनू और गुड्डू ने महसूस किया कि बाबा आज हवा में आकृति नहीं बना रहे। बाबा बार बार अपनी चौकी, तकिया और चादर भी नहीं हिला डुला रहे। आज बाबा ने उनकी तरफ प्यार से देखा भी था। बाबा आज उनको देखकर हल्का सा मुस्कुराए भी थे। किंतु उसी के दूसरे दिन बाबा अचानक बेहोश होकर गिर पड़े थे। उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें भर्ती कर लिया था। उन्हें पानी चढ़ रहा था। उनका CT scan, blood test, sugar, BP सारे टेस्ट हुए, सब कुछ नॉर्मल निकला। बाबा को होश आया। वे इधर उधर कुछ ढूंढने लगे। पहले उन्होंने अपने बाएं हाथ से बिस्तर और तकिया टटोला, फिर रोज की तरह हवा में आकृति बनाने की कोशिश करने लगे। अचानक उनके दिल की धड़कन बढ़ गई। वे हाँफने लगे। वो अपनी आंखें कभी दाएं कभी बाएं घुमाने लगे, लेकिन उन्हें कोई आकृति बनते नहीं दिख रही थी। वे कुछ बोलना चाह रहे थे पर बोल नहीं पा रहे थे। वे एकदम से बेचैन हो गए। इसी बेचैनी में वे लड़खड़ाते हुए उठ खड़े हुए और दरवाजे की तरफ भागने लगे। तभी उन्हें महसूस हुआ वे अब शरीर नहीं है, आत्मा है।
उन्होंने पीछे मुड़कर देखा, उनका शरीर बिस्तर पर पड़ा था। उनकी आंखें किसी आकृति की तलाश में खुली रह गई थीं। मुंह भी बंद करने की लाख कोशिशों के बावजूद खुला रह गया था। उनके सिरहाने बैठे सब रो रहे थे, पर अब वे हवा में आकृति मात्र थे। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर दीपिका सिंह की लिखी हुई कहानी चिड़िया उड़। उम्मीद है कहानी आपको अच्छी लगी होगी। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।